And welcome back to my technical analysis series. जैसे कि हमने कल जो banknifty में प्लानिंग किया था वो इस जोन के ऊपर लॉन्ग जाने का हमारा प्लानिंग था, फर्स्ट प्लानिंग, और सेकंड प्लानिंग हमारा इस जोन के नीचे शॉर्ट कंफर्मेशन जाने का था। तो जैसे सुबह ही मार्केट ने एक पंद्रह मिनट की कैंडल में एक पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट किया था, लेकिन जो ग्लोबल सिनेरियो आज था और जो मार्केट सेंटीमेंट था वो थोड़ा सा फ्लैट दिखाई दे रहा था, तो हम लोग यहाँ पे एंट्री नहीं कर पा रहे थे। और उसके बाद अगर स्मॉलर टाइम फ्रेम में जाके देखें तो मार्केट ने उसके बाद दूसरा कोई हमें यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं दिया था। और यहाँ पे भी जो एक हैमर कैंडल फॉर्मेशन हुआ था, इन्वर्टेड हैमर, उसकी वजह से फ्रेक आउट कंसिडर किया था। तो हमारा आज banknifty में कोई भी एंट्री प्लानिंग नहीं हुआ था। अगर ये एंट्री की बात करें तो यहाँ पे भी कोई क्लोजिंग अच्छा सा नहीं दिया था और क्लोजिंग देने के बाद भी इस कैंडल के नीचे गया नहीं था मार्केट, तो हमारा यहाँ पे भी एंट्री प्लान नहीं हुआ था। तो आज banknifty में मूवमेंट अच्छा खासा था, लेकिन हमारे प्लानिंग के हिसाब से हमें कोई भी एंट्री नहीं मिला था। और अगर हम लोग nifty की बात करें तो nifty में हमारा जो प्लानिंग था वो इस जोन के नीचे शॉर्ट करने का प्लानिंग था। हमने कुछ इस तरह से डिसाइड किया था कि ये एक जो चैनल में ट्रेड कर रहा है मार्केट, अगर चैनल को रजिस्ट करके नीचे आता है तो हम लोग इस जोन के नीचे शॉर्ट करेंगे। मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग दिया। फ्लैट ओपनिंग देने के बाद <clears throat> मार्केट ने यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग दिया और फ्लैट ओपनिंग देने के बाद वो थोड़ा इस जोन में कंसोलिडेट होता रहा। लेकिन जैसे ही हमें यहाँ पे एक इन्वर्टेड हैमर पैटर्न दिखाई दिया और उसके बाद हमने दो तीन कैंडल को वेट किया था और यहाँ पे इस कैंडल के लो को ब्रेक करने के बाद हमने जो एंट्री किया था और हमें यहाँ पे कुछ पैंतीस पॉइंट का स्टॉप लॉस मिला और उसके बाद मोमेंटम के साथ हमारा वन जैम ऑलमोस्ट टू का टारगेट अचीव हो गया था। तो इस तरह हमारा nifty में आज एकदम परफेक्ट प्लानिंग हुआ था। दूसरा हमारा जो प्लानिंग था इसके नीचे शॉर्ट करने का, लेकिन इसके नीचे अगर यहाँ पे हमारा टारगेट अचीव हो गया था और इसके बाद ये बहुत ही लेट मोमेंटम दिया था और फ्रेकआउट टाइप का मोमेंटम था, तो हमने इसके नीचे शॉर्ट नहीं किया था। तो आज हमारा सिर्फ इसी में यही वाला ट्रेड बना था nifty में। और अगर कल की बात करें तो अभी भी ये मार्केट है इस एक ट्रेडिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है। और अब अगर हम इस पैटर्न को आइडेंटिफाई करते हैं तो हमें कुछ हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न यहाँ पे फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई दे रहा है और इसका भी एक रिट्रेसमेंट शायद हो चुका है।
और अब ये नीचे जाने का प्लानिंग कर रहा है। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो अगर मार्केट कल हमें अच्छा सा मूव देता है और इस इस जोन मतलब अठारह हज़ार सात सौ उनसठ के नीचे अगर ट्रेड करता है और हमें कुछ बेरिश कंफर्मेशन मिलता है तो हमारा सबसे पहला जो पोजीशन रहेगा वो कुछ इस तरह से रहेगा। और अगर हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट करके मार्केट का मोमेंटम अगर अपसाइड होता है तो हम इसके ऊपर लॉन्ग का प्लानिंग करेंगे। छोटा सा स्टॉप लॉस रख के हम लोग कुछ इस तरह डबल बॉटम फॉर्मेशन भी हो सकता है ये, और <clears throat> कुछ इस तरह प्लानिंग करेंगे। और हमारा जो टारगेट रहेगा वो यहाँ का हाई रहेगा। और हमारा जो थर्ड सेटअप रहेगा, अगर मान लो गैप अप ओपनिंग करता है या ऊपर की साइड अच्छा खासा मोमेंटम दिखाई देता है तो हम लोग यहाँ से भी एक लॉन्ग का प्लानिंग करेंगे। और हमारा जो चैनल का हाई है वहाँ पे हमें मोमेंटम वहाँ तक का टारगेट दे सकता है। और एक हमारा और सेटअप रहेगा, अगर डाउन मूव देता है और यहाँ तक मार्केट खींच के चला आता है तो यहाँ से एक बाइंग प्रेशर आने का पॉसिबिलिटी है, तो यहाँ से हम लोग लॉन्ग का प्लानिंग करेंगे। ये हमारा कल का nifty का एक सेटअप रहेगा। और banknifty की बात करें तो banknifty में जो हमारा कल का सेटअप था, पहले तो मैं उसको हटा लेता हूँ। और अगर इसको पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में देखते हैं तो अभी भी इसके जो लेवल्स थे वो वैसे ही है। और ये ट्रेड लाइन का एक ब्रेकआउट हो चुका है, तो हम इस ट्रेड लाइन को हटा देते हैं सबसे पहले। अगर इस जोन के ऊपर जाएगा तो हम लोग यहाँ से लॉन्ग का प्लानिंग कर सकते हैं। और इसमें कुछ भी चेंज करने का मुझे कोई पॉसिबिलिटी नहीं लग रहा है। हमारा पहला टारगेट और दूसरा टारगेट कुछ इस तरह से मिल सकता है अगर ऊपर की साइड ब्रेकआउट देता है तो। और अगर नीचे की साइड ये जोन जो है उसका ब्रेकडाउन देता है तो हम लोग इसके नीचे, इस शैडो के नीचे थोड़ा सा कंसीडर करेंगे बेरिश मूवमेंट को। और हमारा जो टारगेट रहेगा वो नीचे का जो लो है ये वाला वो रहेगा। तो इस तरह से हम लोग कुछ banknifty में प्लान कर सकते हैं। और अगर मान लो गैप डाउन ओपनिंग होता है तो इसके नीचे भी हम लोग एक शॉर्ट का पॉसिबिलिटी चेक करके शॉर्ट का ट्रेड ले सकते हैं। अगर ऑप्शन चेन की बात करें ऑप्शन चेन की बात करें तो जो nifty का ऑप्शन चेन है, अब हम लोग नेक्स्ट एक्सपायरी पे जाएंगे तो जो nifty का ऑप्शन चेन है उसमें हमें जो ओ आई डेवलप होता हुआ दिखाई दे रहा है वो आज सेलिंग की साइड डेवलप हुआ है। और टोटल अगर ओ आई की बात करें तो बराबर ही कुछ ना कुछ इक्वल फॉर्मेशन में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे एक सौ चार लाख है और यहाँ पे एक सौ एक लाख कॉन्ट्रैक्ट डेवलप हुआ है। तो अठारह हज़ार आठ सौ का एक कंसोलिडेशन जोन कंसिडर कर सकते हैं। ना ही वो सपोर्ट का काम कर रहा है ना ही वो रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अभी मार्केट को एक क्लियर डायरेक्शन ओ आई के हिसाब से नहीं दे रहा है। अगर पी सी आर की बात करें तो P C R zero point eight seven है इसका मतलब अभी मार्केट जो है वो एक बेरिश में से बुलिश की तरफ मोमेंटम में जा रहा है। अगर banknifty की बात करें तो banknifty में जो एक रेजिस्टेंस हमारा हैवी बना हुआ है फोर्टी फोर थाउजेंड का, वो अभी भी वैसा ही है। तो अभी अगर नेक्स्ट एक्सपायरी की बात करें तो वहाँ पे जो ओ आई डेवलप हुआ है, जो call side O I develop हुआ है वो थर्टी पॉइंट टू और जो put side O I develop हुआ है वो fifteen point nine lakhs O I develop हुआ है। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है और तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर हमें अच्छा खासा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। तो यही जो एक चौवालीस हज़ार का ये जोन है, अगर इसका हमें अच्छा सा ब्रेकआउट मिल जाता है तो इसके ऊपर हमें बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और तैंतालीस हज़ार पाँच सौ यानी कि कुछ यहाँ पे इसके नीचे जाता है मार्केट, तो यहाँ पे हमें अच्छा खासा एक बेरिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और अगर एक नज़र हम लोग ग्लोबल मार्केट की तरफ करते हैं तो एस जी एक्स nifty भी मार्केट क्लोजिंग होने के बाद एक अच्छा सा फॉल हुआ था और उसके बाद उसने एक रिकवरी लिया हुआ है। अगर एस जी एक्स nifty यहाँ से ऊपर ट्रेड करने लग जाता है तो हम लोग सुबह अपने nifty के अंदर भी अच्छा खासा एक पॉजिटिव मूवमेंट प्लान कर सकते हैं। और अगर डी जे आई की बात करें तो डी जे आई में जो एक स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हुआ है, अगर ये देखा जाए तो एक फॉलिंग विच टाइप का पैटर्न भी है, लेकिन आज का जो ट्रेडिंग सेशन है उसमें ओपनिंग करने के बाद डी जे आई एक जोन या एक ट्रेडिंग रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर इस रेंज को ये कोई एक साइड ब्रेक करता है और मोमेंटम देता है तो हम यहाँ पे भी nifty में एक अच्छा खासा मूवमेंट देख सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही। Thank you very much for watching my video. कल फिर मिलते हैं। Thank you.